हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 010 का लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। दोस्तों, इस वीडियो के बारे में हम सबसे पहले बात करते हैं कि क्या क्या हमें पढ़ना है और क्या इसका बेनिफिट रहेगा। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर में हम MA History का MHI 010 जो आपका सब्जेक्ट है, भारत में नगरीकरण, जिसके अंदर में हम भारत की नगरीय व्यवस्था के बारे में पढ़ते हैं कि भारत का नगरीय व्यवस्था किस प्रकार का था। अब नगरीय व्यवस्था की अगर हम बात करते हैं तो नगरीय व्यवस्था में आता क्या है, तो जो भी इमारतें हैं, जो भी स्ट्रक्चर है, घर, मकान, बिल्डिंग, ठीक है, उनके स्ट्रक्चर के बारे में हम पढ़ते हैं, नगरीय व्यवस्था के बारे में पढ़ते हैं। इसके अंदर में जैसे मान लो मुगल काल है, तो मुगल काल के अंदर में कोई चीज़ बना तो वो किस प्रकार का था, ठीक है। भारतीय कोई शासक है, मान लो मौर्य वंश है, ठीक है, कोई और वंश है, उसके टाइम में कुछ चीज़ों का निर्माण किया गया तो वो किस प्रकार का था। ब्रिटिश काल के अंदर में किसी चीज़ का बनाया गया, किसी चीज़ को तैयार किया गया तो वो किस प्रकार का था, उसका स्ट्रक्चर किस तरह से बनाया गया, उसके स्ट्रक्चर को बनाते समय किन बातों का ध्यान रखा गया, इन सभी चीज़ों का इस चैप्टर के अंदर में हमें पढ़ना है। इस जो पूरा बुक है MHI 010 Bharat में नगरीकरण, इसके बारे में पढ़ना है। वापस हम अपने आते हैं आज के इस वीडियो पे। तो दोस्तों, ये वीडियो MHI 010 का लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर के ऊपर में डिपेंड है। दोस्तों, लास्ट फाइव ईयर की मैं बात करूं तो IGNOU के अंदर में एक सेशन के अंदर में दो बार Exam होते हैं। कौन कौन से? तो जून सेशन और दिसंबर सेशन। हर एक सेशन में एक क्वेश्चन पेपर के अंदर हम मान कर चले तो दस क्वेश्चन होता है, ठीक है। और जून सेशन के अंदर में दस क्वेश्चन, दिसंबर सेशन के अंदर में दस क्वेश्चन, मतलब हर एक ईयर में आप टोटल बीस क्वेश्चन को पढ़ोगे, ठीक है। और हम पाँच साल का कर रहे हैं तो ऑलमोस्ट हम सौ से ज़्यादा क्वेश्चंस को विजिट करेंगे। और इन क्वेश्चंस के बेनिफिट क्या होगा, सबसे मोस्ट बेनिफिट जो मुझे लगता है, आपके पास एक लिस्ट बन जाएगा मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन का कि कौन सा क्वेश्चन सबसे ज़्यादा बार रिपीट कर रहा है, ठीक है। आपके पास एक लिस्ट बनता हुआ चला जाएगा कि कौन सा क्वेश्चन सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का एक लिस्ट बन जाएगा, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन का लिस्ट बन जाएगा। उसके बाद में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मुझे लगता है और आपके लिए भी यूज़फुल होने वाली है कि भाई कोई भी क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाएगा। आपने पूरा चैप्टर पढ़ लिया, चैप्टर पढ़ने के बाद अक्सर होता है कि यार ये वाला क्वेश्चन कैसे बनेगा, इसको किस तरह से पूछा जाएगा, पूछने का तरीका क्या होगा। कई बार हम पढ़कर कुछ और जाते हैं, क्वेश्चन वही होता है पर तरीका चेंज कर दिया जाता है पूछने का, फिर उसके कारण से बहुत दिक्कत होती है, ठीक है। तो वे ऑफ आस्किंग पैटर्न, ठीक है, क्वेश्चंस का किस तरह से पूछा जाना, वो भी आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा दस साल के क्वेश्चन पेपर के अंदर में। बट आप सभी स्टूडेंट्स से एक रिक्वेस्ट है, जो भी MA History के स्टूडेंट्स हैं जो वीडियो को देख रहे हैं, अपनी नोटबुक लेकर साथ में बैठें, जिससे आप इस वीडियो को अच्छे से समझ पाएँ और इस वीडियो को कर पाएँ, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को दोस्तों।
सबसे पहले मैं बात करूं तो M A history M H I zero ten के अंदर में हम क्वेश्चन पेपर का सबसे पहले विजिट करते हैं कि क्वेश्चन पेपर कहता क्या है। तो ये दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ये क्वेश्चन है M H I zero ten का, हाँ आपका हिस्ट्री सब्जेक्ट हो गया, जिसमें जून 2018 से हम स्टार्ट करने वाले हैं और M H I zero ten Bharat में नगरीकरण। टोटल तीन घंटे का एग्जाम है, सौ नंबर का पेपर है, किसी पाँच क्वेश्चंस का आंसर देना है। टोटल दस क्वेश्चंस होते हैं, दस में से पाँच का आंसर देना है। आंसर देते समय एक बात का हमेशा ध्यान रखना है कि 500 वर्ड के अंदर में ही आंसर देना है। 500 वर्ड से ज़्यादा लिखोगे तो भी नंबर नहीं मिलेगा, कम लिखोगे तो भी नंबर नहीं मिलेगा, ठीक है। तो नॉर्मल साढ़े चार सौ से 500 के अंदर में आपको आंसर देना है, ठीक है। और इसके हर एक क्वेश्चन पेपर के अंदर में पार्ट्स में डिवाइड है, दो पार्ट होते हैं, पार्ट वन और पार्ट टू। अगर मान लो पार्ट वन से आप तीन क्वेश्चन करते हो तो पार्ट टू से आपको दो क्वेश्चन करने पड़ेंगे, या फिर पार्ट वन से आप दो क्वेश्चन करते हो तो पार्ट थ्री से आपको पार्ट टू से तीन क्वेश्चन करने पड़ेंगे, ठीक है। तो इस तरह से पूरा पैटर्न होने वाला है एग्जाम का। चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपना एक एक करके सारे क्वेश्चंस को और समझने की कोशिश करेंगे। आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगा, अगर कुछ चीज़ें समझ में ना आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। सबसे पहला हमारा क्वेश्चन आता है दोस्तों, लेफ्रेव की स्थान अवधारणा के विशेष संदर्भ में स्थान संबंधित विभिन्न विचारधाराओं की चर्चा कीजिए। अब मान लो एक विचारक है लेफ्रेव, उन्होंने एक प्लेस स्थान को देखा, उसके बाद उनकी जो आइडियोलॉजी थी, जो विचारधारा था, जो अवधारणा था, वो क्या था, किस तरह की उन्होंने अवधारणा रखी लोगों के सामने, उसके बारे में हमें यहाँ पे बताना है। सिंपल सा क्वेश्चन है, समझ में आ रहा है, ठीक है। तो लेफ्रेव कहते हैं कि सामाजिक संबंध स्थान के जरिए काम करते हैं। जो सामाजिक संबंध है, किसी भी सोशल रिलेशन की हम बात करते हैं, सोशल रिलेशन की बात करते हैं, तो वो किसके जरिए काम करता है, स्थान के जरिए काम करता है। साथ साथ में ये बोलते हैं कि स्थान सामाजिक संबंध को उत्पन्न करता है। स्थान जो है सामाजिक संबंध को उत्पन्न करता है, सामाजिक संबंध स्थान के जरिए काम करता है और स्थान सामाजिक संबंधों को उत्पन्न करता है। ये लेफ्रेव का मानना था। स्थान और नगरीय सिद्धांत के बीच में आपस में घनिष्ठ संबंध है। स्थान और नगरीय सिद्धांत का जो जगह है, आप मान लो घर हमें बनाना है, ठीक है, तो उसके लिए सबसे पहले हम क्या ढूंढते हैं, जगह ढूंढते हैं। भाई जगह तो रहे तब ना घर बनाओगे, हवा में थोड़ी ना घर बनाओगे। तो जगह, स्थान, जगह या स्थान कह लो, स्थान और नगरीय जो पूरा नगरीय सिद्धांत है उनका आपस में घनिष्ठ संबंध है, ऐसा लेफ्रेव के द्वारा कहा गया। लेफ्रेव के द्वारा स्थान को एक सरल व्यवस्था या पृष्ठभूमि के रूप में प्रस्तुत किया गया कि भैया जो स्थान है एक सरल व्यवस्था है या पृष्ठभूमि है, इसके रूप में प्रस्तुत किया गया। तीन तरीके से स्थान का निर्माण किया जाता है, ये लेफ्रेव ने कहा। कौन कौन से तीन तरीके हैं इसके बारे में हम बात करें तो सबसे पहला आता है अनुभव के जरिए, ठीक है, अनुभव के जरिए। अनुभव मतलब क्या, एक्सपीरियंस। हम बात करते हैं ना एक्सपीरियंस की, भाई जॉब के लिए आते हैं, कितने साल का एक्सपीरियंस है, दो साल, चार साल, पाँच साल। तो सबसे पहला तरीका होता है अनुभव के जरिए हमें स्थान के बारे में, स्थान का निर्माण करते हैं, स्थान के बारे में जानते हैं।
उन तत्वों का हवाला देता है जैसा कि उन्हें शारीरिक अनुभव किया गया हो। आप शारीरिक फिजिकली आपने उसको एक्सपीरियंस किया है, अनुभव किया है, उसके जरिए अनुभव किए गए स्थान के जरिए आप पता कर सकते हो, उसके ऊपर निर्माण कर सकते हो। ठीक है, तीन तरीके से स्थानों पर निर्माण किया जा सकता है। सबसे पहले अनुभव के जरिए, दूसरा होता है विचार किए गए या फिर अभिव्यक्त स्थान के जरिए। ठीक है, दूसरा यहाँ पे तरीका क्या जाता है, विचार किए गए, विचार विचार किए गए या फिर अभिव्यक्ति स्थान के जरिए। वह विचार जो स्थान के बारे में चिंतन से उत्पन्न विशिष्ट ज्ञान से उत्पन्न होता है। मतलब मान लो आपने कुछ चीज़ें सोचा, देखा, उसके हिसाब से आपने तय किया कि ये वाला ऐसा होगा, ठीक है, सोचकर आपके अभिव्यक्ति, आपने अभिव्यक्ति मतलब सोचा, बस दिमाग में था आपके, उसने आप उस तरह से आपने एक्सप्लेन किया, ठीक है, दिमाग में ही रहा। एक तो अनुभव जो आप डायरेक्टली फिजिकली आप वहाँ पे जाके विजिट करके आए, ठीक है, फिजिकली आपने वहाँ पे देखा, उसको एक्सपीरियंस किया वो। दूसरा आपने घर पे बैठे बैठे ही आपने सोच लिया कि अच्छा ताजमहल ऐसा है, कुतुब मीनार ऐसा है, तो ये विचार, ठीक है, आपके मन में ही रहा। वह विचार जो स्थान के बारे में चिंतन, चिंतन मतलब सोचना, चिंतन से उत्पन्न हुआ, सोचने से उत्पन्न हुआ, ठीक है, और विशिष्ट ज्ञान से उत्पन्न हुआ। अलग अलग तरह के नॉलेज से आपके पास पता चला कि वो इस तरह का स्थल है, इस तरह का स्थान है, इसके बारे में आपको पता चला, ठीक है, समझ में आता है। तीसरा यहाँ पे कहते हैं कि स्थान का निर्माण करने के लिए तीसरा जो चाहिए होता है जीवंत स्थान। जीवंत स्थान मतलब क्या यार, लाइव जो चीज़ें हैं उस तरह के जीवंत स्थान के बारे में बात करते हैं, जहाँ पे कहते हैं कि वह विचार जो जीवंत स्थान के बारे में बात करें तो अनुभव और अभिव्यक्ति, फर्स्ट और सेकंड वाली जो विचारधारा था उस स्थान से भिन्न है, उसको हम जीवंत स्थान के रूप में देखते हैं। अनुभव वाले में क्या था कि आपने एक्सपीरियंस किया, विचार वाले में आपने चिंतन किया, इन दोनों से अलग होती है जीवंत स्थान के बारे में हम बात करते हैं। जीवंत स्थान यहाँ पे क्या जाता है, यह दोनों में से प्रत्येक के विस्तारण और लघुकरण कर सकती है। जो जीवंत स्थान की हम बात करते हैं, सपोज करो आपने किसी चीज़ को एक्सपीरियंस किया, एक्सपीरियंस के हिसाब से आपने बोला यार ये जगह बहुत बड़ी है, ठीक है, सपोज करो आपने एक दो एग्जाम्पल लेकर चलते हैं। फर्स्ट वाले का जीवंत के लिए, जीवंत वाला क्या कहता है कि इन दोनों से भिन्न है, इनकी जो विचारधारा है जीवंत स्थान का पहला और दूसरा से भिन्न है। तो पहले वाले के अंदर में कहता है कि आप मान लीजिए कल्पना कल्पना किया कि कोई जगह है बहुत बड़ी है, ठीक है, आपने इस तरह की कल्पना कर ली, बट जीवंत स्थान फिजिकली जब आप वहाँ पे विजिट करते हो, वहाँ पे देखते हो, तब वहाँ पे पता चलता है यार वो जगह बड़ी तो है बट उतनी बड़ी नहीं है, ठीक है, तो आपको मतलब क्या वो आप गलत साबित कर दिए पहले वाले को, ठीक है। दूसरे यहाँ पे एग्जाम्पल हम कहते हैं कि कोई जगह बहुत छोटी है, ठीक है, आपने कहा, अब जीवंत स्थान में जब आप वहाँ पे गए विजिट करके आए तो पता चला यार छोटी तो है पर उतनी छोटी नहीं है जितनी उसने बताया था, ठीक है, तो इस तरह से वो चीज़ें बदल जाती हैं। विचार के जरिए भी सेम चीज़ें हैं, विचार आपने किया, सोचा आपने बैठकर कि यार ये वाला जगह बड़ा है, ये जगह छोटा है, पर ये उल्टा हो जाए, अपोजिट हो जाए, ठीक है, तो इस तरीके से जीवंत स्थान जो होता है फर्स्ट और सेकंड से विपरीत में कार्य करता है, ठीक है, समझ समझ में आता है। यहाँ पे एक और विचारक आ जाते हैं जिनका नाम होता है एडवर्ड सोजा, ठीक है, एडवर्ड सोजा यहाँ पे क्या कहते हैं, अधिकांश सामाजिक संबंध को एक गतिशील तत्व के रूप में मानते हैं। एडवर्ड सोजा, ठीक है, इनका नाम क्या है, सोजा।
वो स्लीपिंग वाला सोजा नहीं है, पता चला मैं रात में वीडियो बना रहा हूँ दस साढ़े दस बजे तो सोजा बोल रहा हूँ तो आप सोने जा रहे हो, ऐसा वाला नहीं है। यहाँ पे एडवर्ड सोजा कहते हैं कि अधिकांश सामाजिक संबंध एक गतिशील तत्व है। गतिशील तत्व क्या, परिवर्तन होता रहता है, एक जगह स्थिर नहीं रहता, समय के साथ परिवर्तित होता रहता है, जबकि स्थान एक अनिवार्य रूप से अपरिवर्तनशील है। देखो जैसे जैसे यहाँ पे जो लो हम यहाँ पे लेफ्रे की बात करते हैं, ठीक है, लेफ्रेव की बात करते हैं तो लेफ्रेव कहते हैं कि सामाजिक संबंध, जो सामाजिक संबंध है, ठीक है, सोशल रिलेशन है, वो स्थान के साथ है और स्थान सोशल रिलेशन को उत्पन्न करता है। ये मतलब लेफ्रेव की नीति थी। बट जब हम एडवर्ड सोजा की बात करते हैं तो वो कहते हैं कि भाई ये जो सामाजिक संबंध है वो क्या है, गतिशील है। गतिशील मतलब क्या होता है, जो परिवर्तित हो सकती है, ठीक है, गतिशील है वो जो परिवर्तित हो सकती है, ये मानते हैं एडवर्ड सोजा। साथ साथ में कहते हैं कि स्थान क्या है, वो अपरिवर्तनशील है, मतलब वो कभी परिवर्तित नहीं हो सकता। ऐसा थोड़ी ना है कि मान लो आप कोई घर देख कर आए और वो घर आपके पीछे पीछे आ गया, ठीक है, ऐसा तो है नहीं भाई, वो तो वो घर वहीं रहेगा ना, कोई हॉलीवुड की मूवी तो चल नहीं रही है। तो सेम एडवर्ड वुड एडवर्ड सोजा यही कहते हैं, ठीक है, समझ में आता है। पहला क्वेश्चन आपका इस तरीके से खत्म होगा। अब हम बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन का जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अगर मैं दूसरे क्वेश्चन की बात करूँ तो यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन आता है मोहनजोदड़ो नगर की प्रमुख विशेषताएं। अब मोहनजोदड़ो नगर की प्रमुख विशेषताएं थी क्या, ठीक है, इसके बारे में बात करें तो मोहनजोदड़ो नगर की आप बात करो तो इसमें हड़प्पा सभ्यता भी आ जाता है। अगर क्वेश्चन पूछने वाला ये पूछ ले कि हड़प्पा सभ्यता की विशेषता बताओ, ठीक है, मृत्यु का टीला का विशेषता बताओ, ठीक है, भारत के अंदर में प्रारंभिक नगर व्यवस्था की विशेषता बताओ, तो भी आप यही इसी क्वेश्चन का आंसर लिखोगे, ठीक है, क्योंकि इसी क्वेश्चन को अलग अलग नामों से जाना जाता है। सबसे पहले मोहनजोदड़ो नगर की प्रमुख विशेषताओं की अगर मैं बात करूं तो मोहनजोदड़ो नगर में, ठीक है, किले जो होते थे, घर जो होते थे, दो पार्टों में विभाजित होता था। एक का नाम होता था दुर्ग और दूसरे का नाम होता था निचला शहर, ठीक है, निचला शहर, ठीक है, निचला शहर। यहाँ पे नगर सिंधु घाटी के दक्षिणी तट पे बसा हुआ था। जो पूरा इलाका था, नगर था, वो सिंधु घाटी के दक्षिणी तट पर बसा हुआ था, ठीक है, सिंधु नदी के दक्षिणी तट पर बसा हुआ था। उसके बाद में बात करूं तो नगर विशाल चबूतरों पर बनाया गया था। जो भी नगर के अंदर में घर और मकान बनाए जा रहे थे ना, उनके नीचे चबूतरे बनाए जा रहे थे, चबूतरों के ऊपर में नगर का निर्माण किया गया था, ठीक है। निचले शहर के अंदर में अनेक घर और अनेक सड़कें और नालियों का निर्माण की गई, ठीक है। जो निचला शहर था, निचला शहर के अंदर में क्या, सड़कों का निर्माण, ठीक है, नालियों का निर्माण इस तरह से किया गया था, ठीक है। निचले शहर के अंदर में जो घर क्या होते थे, एक दूसरे से सटे हुए थे, ठीक है, इस तरह से ब्लॉकिंग में एक दूसरे से सटे हुए घर बने होते थे, ठीक है।
मुख्य सड़क पर बैलगाड़ी आदि वाहन चला करते थे। जो मुख्य सड़क होता था, जैसे मान लो पूरा इलाका है तो इलाके के अंदर में एक मेन सड़क जा रही है, बाकी सब इसके अंदर में छोटी छोटी बंद गलियाँ, पतली पतली सड़कें हुआ करती थी, जहाँ पर बड़ी गाड़ियाँ नहीं जा सकती थी, पर बड़ी सड़क जो मुख्य सड़क होती थी वो बैलगाड़ी आदि दूसरी गाड़ियों के लिए चलने के लिए रहता था। ठीक है, मोहनजोदड़ो का एक जो सड़क का पैटर्न है, अगर आप सड़क के पैटर्न को स्टडी करते हो तो ग्रिड पद्धति पर आधारित है। मतलब क्या ग्रिड पद्धति क्या, इस तरह से ग्रिड पद्धति पर आधारित सड़क व्यवस्था है जो एक दूसरे को समकोण पर 90 डिग्री पे काटती है। ठीक है, यहाँ पे समकोण पर काटती है, 90 डिग्री पे काटते ही ये मोहनजोदड़ो की ग्रिड पद्धति पर आधारित सड़क व्यवस्था है। सार्वजनिक सुविधाओं में नाली प्रणाली का उल्लेखनीय है। ठीक है, आज के समय में भी जिस जगह पर मैं रहता हूँ दिल्ली के अंदर में, वहाँ पर भी नाली व्यवस्था उतना अच्छा नहीं है, मैं ये कह सकता हूँ। अलग अलग जगह पे, मतलब अलग अलग जगह, मतलब हर जगह पे वाटर लॉगिंग भरा हुआ मिलता है नाली के कारण से, क्योंकि नाली की जल निकासी प्रणाली उतनी अच्छी नहीं है। बट उस टाइम पे मोहनजोदड़ो के अगर मैं टाइम करूँ, बात करूँ, तो मोहनजोदड़ो के अंदर में जो सार्वजनिक सुविधाएं होती थी, नाली प्रणाली होती थी, बहुत ज़्यादा विकसित थी, ये माना जाता था। जल निकासी के लिए जैसे मान लो एक घर है यहाँ पर, यहाँ से इस घर का नाली ऐसे बह रहा है, तो एक पॉइंट पे जाकर ना हौद जैसे निर्माण करवाया जाता था, जिसके अंदर में नाली का पानी इकट्ठा हो जाता था। अब जैसे ये वाला पानी मान लो भर गया, पूरा भर गया, तो नाली को ना हल्का सा इधर से काट कर इधर मोड़ दिया जाता था, इधर भी एक गड्ढा रहता था, फिर इसके अंदर में भरता था। जैसे ये वाला गड्ढा भर गया, ठीक है, तो ये वाला जब तक में ना टाइम से खाली हो जाएगा, फिर वापस से काट कर इधर मोड़ दो। तो मतलब लोग क्या करते थे, बस नाली का मोड़ इधर से उधर चेंज करते थे और इस तरह से उनका पूरा चलता था। मतलब एक अच्छा सा सार्वजनिक तौर पर अच्छी शहर पर प्रणाली या फिर नाली प्रणाली, विकसित नाली प्रणाली हमें देखने के लिए यहाँ पे मोहनजोदड़ो के अंदर में मिल जाती है। ठीक है, पेयजल के लिए घरों के अंदर में कुओं का निर्माण करवाया गया था मोहनजोदड़ो के अंदर में। स्नानागार के चारों तरफ स्तंभ लगाए गए थे, स्तंभाकार था। ठीक है, और जो स्नानागार हुआ करते थे, ठीक है, स्नानागार के चारों तरफ से नालियां ही का निर्माण किया गया था, जिससे मान लो कोई भी व्यक्ति नहाकर जब बाहर जा रहा है या फिर जो भी पानी गिर रहा है, वो नालियों के जरिए बाहर उसका पानी निकासी किया जा सके। दोनों ओर से स्नानागार के, मान लो ये स्नानागार है और स्नानागार के चारों तरफ से खंबे हैं और इन खंभों के चारों तरफ से रूमों का निर्माण करवाया गया था, घरों का, कमरों का निर्माण करवाया गया था। छत जो हुआ करते थे हड़प्पा सभ्यता के अंदर में, मोहनजोदड़ो के अंदर में जो छत मिली है, छत पे सहतीर लकड़ की बड़ी बड़ी ना जो गाटर होता है एक तरह का, ठीक है, सहतीर डला हुआ मिला है। शिल्प उत्पादन की प्रमुख विशेषता रही है वहाँ की, शिल्प उत्पादन सबसे प्रमुख विशेषता के तौर पर जानी गई। ठीक है, शिल्प उत्पादन में पुरातात्विक साक्ष्य मिले हैं जिसमें अभी निर्मित वस्तुएं हैं जि, जिनका निर्माण अभी किया जा रहा था उन स्तर की वस्तुएं हैं, कच्ची सामग्री के अवशेष मिले हैं और औजारों और अवशिष्ट पदार्थ मिले हैं। औजार जो बनाने के और अवशिष्ट पदार्थ जो उसके टुकड़े बनाने के लिए यूज़ किए गए, ठीक है, उनके साक्ष्य यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं। पत्थर के मनके या फिर फलक बनाए जाते थे, पत्थर के मनके, पत्थरों से मनके या फिर फलक बनाए जाते थे, फलकों के वहाँ पे ये साक्ष्य मिलते हैं। ठीक है, बाट का उत्पादन, ठीक है, और मोहरों की कटिंग हड़प मोहनजोदड़ो के अंदर में देखने के लिए मिल जाता है। सेल खड़ी और धातु क्रम के जो अलग अलग तरह के जो पत्थर हुआ करते थे उनके जरिए मृत भांड का उत्पादन किया जाता था, मृत भांड बनाया जाता था दोस्तों। ठीक है, समझ में आता है। हम तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तीसरे क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो तीसरा क्वेश्चन आता है तक्षशिला घाटी के सिरकप और सिरमुख नगरों और नगरों के साथ भीर टीले की तुलना कीजिए। अब देखो यहाँ पे दो अलग अलग नगर आ गए, ठीक है, कौन कौन से, तो सिरकप और सिरमुख। ये कहाँ पर है भाई, तो तक्षशिला के अंदर में, तक्षशिला के अंदर में अफगानिस्तान आज के समय में है तक्षशिला, ठीक है। तो तक्षशिला के अंदर में सिरकप और सिरमुख करके दो जगह जाते हैं और इनके साथ में भी टीले की हमें तुलना करनी है। भी टीला, भीर टीला किस प्रकार का था इसके बारे में हमें बताना है, ठीक है। तो तक्षशिला के वर्तमान में जो पाकिस्तान, आज के समय पाकिस्तान है, सिंधु घाटी है, वहाँ पर झेलम नदियों के बीच में फेफ्तावर पोतावर करके मतलब पूरा जगह है, पठान है, पठार है, और पश्चिमी भाग में ये पूरा अंग है जहाँ पर ये घटना घटती है। यहाँ पे तीन नगर के बारे में बात करता है, ठीक है, सिरमुख, सिरमुख हो गया, सिरकप हो गया और भीर टीला हो गया। तीन तरह के तीन नगरों के बारे में बात किया जाता है, जिसके अंदर में विभिन्नताओं की बात करें तो यहाँ पे नगर का, नगर नियोजन के अंदर में जो मार्गों के अंदर में कई तरह की विभिन्नताएं थी, ठीक है। जो मार्ग बनाया जा रहा था, जो राज्य से निकलने के लिए सड़कों का निर्माण कराया जा रहा था, उसके अंदर में विभिन्नता में देखने के लिए मिलती है। सोख कुएं, कुओं का निर्माण करवाया गया, जो सूखे हुए कुएं होते थे, अलग अलग तरह के कुएं, सार्वजनिक कुएं, जो मौसमी कुएं होते थे वो साल भर पानी रहती थी, ठीक है। जो सोख कुएं होते थे उसमें साल भर पानी रहता था, सीजनल टाइम पे पानी रहता था, ठीक है। सार्वजनिक कूड़ों की व्यवस्था नहीं की गई थी यहाँ पर, ठीक है। सार्वजनिक कूड़ों की व्यवस्था के अंदर में क्या हो जाता है कि अलग अलग तरीके से जैसे कूड़ा ही कूड़ा इकट्ठा हो जाना, पर जबकि आप बाकी जगहों पे स्टडी करते हो तो वहाँ पे ये पता चलता है कि कूड़ों के निकासी के लिए, जो गंदगी के निकासी के लिए भी वहाँ पे व्यवस्था की गई हो जाती थी, ठीक है। भीड़ टीला के अंदर में घरों की दीवारों के बाहरी भीतरी दोनों तरफ से मिट्टी के प्लास्टर किए जाते थे, ठीक है। जो भीर टीला था उसके अंदर में क्या किया जाता था कि एक घर है, घर के अंदर से भी और बाहर से भी मिट्टी के प्लस्तर किए जाते थे। आज के समय दिल्ली में बालू रेत इनका यूज़ करते हैं, पर वहाँ पे इसका यूज़ किया जाता था। सिरकप, जो सिरकप हैगा, सिरकप के अंदर हम बात करें तो बाहरी दीवारों पर चूना से और भीतरी दीवारों पर मिट्टी से उस प्लास्टर किए जाते थे। सिरकप के अंदर में अगर हम बात करते हैं, सिरकप के अंदर में, सॉरी सिरकप के अंदर में अगर हम बात करें किस तरह से उनका विकास हुआ, तो सिरकप के अंदर में बाहरी दीवारों पे चूना से और भीतरी दीवारों पे मिट्टी के, मिट्टी से पूरा प्लस्तर किया जाता था। इस तरीके से दोस्तों आप ये वाला तक्षशिला घाटी के सिरकप और सिरमुख नगरों की विशेषता, विशेषता बता सकते हो। यहाँ पर इसके अंदर में एक समानता भी आती है कि समानता किस प्रकार के थे, तो तीनों जो इलाके थे, चाहे आप सिरकप की बात करो, सिरमुख की बात करो या फिर भी टीले की बात करो, ये तीनों जो टीले थे वो तो किलेबंदी आकार के थे, ठीक है। चार दीवारी के अंदर में वाले घिरे हुए थे, चार दीवारी जिनके घर के चारों तरफ से चार दीवारी था, इन किले के चारों तरफ से चार दीवारी थी। कमरों में मिट्टी की जगह मिट्टी के फर्श और आंगनों में पत्थर के फर्श हुआ करते थे। अब देखो आंगनों में पत्थर के फर्श होने का क्या कारण होता था, एक तरह से खंजा जैसा बिछा होता था। इसका एक सबसे बड़ा रीज़न ये देखने के लिए मिल जाता है कि उस टाइम पे जैसे बारिश वारिश हुआ, आंगन खुले रहते थे तो कीचड़ कीचड़ हो जाता था, ठीक है, चोट वोट लग जाती थी। इसके कारण से क्या होता था कि आंगन को पत्थर से बना दिया जाता था और जो रूम हुआ करते थे, घर हुआ करते थे, कमरे हुआ करते थे, वो मिट्टी के फर्श रहते थे, जिससे रूम के अंदर में ठंडापन बनी रहे। इस तरीके से चीज़ें की जाती थी दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। चौथा क्वेश्चन, प्रारंभिक ऐतिहासिक केंद्रों से भिन्न प्रारंभिक मध्यकालीन केंद्र स्थानीय विनिमय के मुख्य नोडल बिंदु थे। अब देखो यहाँ पे ना दो अलग अलग पॉइंट है जो आपको समझना है। क्वेश्चन बड़ा पेचीदा सा है, बड़ा अजीब सा है, कई बार कंफ्यूजन हो जाता है। यहाँ पे क्वेश्चन में कहता है कि प्रारंभिक ऐतिहासिक केंद्र, ठीक है, जो स्टार्टिंग के जो प्रारंभिक टाइम पीरियड के ऐतिहासिक केंद्र थे उनसे भिन्न, उनसे अलग प्रारंभिक मध्यकालीन के केंद्र, ठीक है, जो प्रारंभिक मतलब जो प्रारंभिक ऐतिहासिक कालीन हो गया और प्रारंभिक मध्यकालीन केंद्र हो गया, ठीक है, वहाँ पे स्थानीय विनिमय मतलब जो वहाँ के लोकल लोग थे उनके द्वारा किस तरह से विनिमय किया जाता था। विनिमय मतलब बार्टर सिस्टम, बार्टर सिस्टम मतलब क्या कि सामान के बदले में सामान देना, ना कि पैसा देना, ये बार्टर सिस्टम कहलाता था, ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरीके से यहाँ पे चौथा क्वेश्चन को अगर हम सही से थोड़ा डिफाइन करें तो चौथा क्वेश्चन में आ जाता है कि ऐतिहासिक नगरीय केंद्र राजनीतिक सत्ता और व्यापार के केंद्र के रूप में उभरे, ठीक है। आर एस शर्मा के द्वारा कहा गया कि उत्तर भारत में सभी नगरीय केंद्र का हरा ह्रास हुआ, ये आर एस शर्मा के द्वारा माना गया, ठीक है। आर एस शर्मा ने क्या कहा कि उत्तर भारत और सभी नगरीय केंद्र, जो भी नगरीय केंद्र था सभी केंद्र में इसका ह्रास हुआ, ठीक है। चट्टोपाध्याय जी करके आते हैं विचारक, इनका मानना था कि शहर के निकट गरीब नगरीय केंद्रों का उदय हुआ, ठीक है, उद्भव हुआ। जो शहर के निकट में जो भी नगरीय केंद्र थे उनका उद्भव होना शुरू हुआ, ऐसा चट्टोपाध्याय जी का मानना था, ठीक है। हैटल करके हार्टल करके एक और विचारक आते हैं, हार्टिल। हार्टल ने कहा कि शहर का उदय दूसरी शताब्दी में हुआ, तीसरी शताब्दी तक बना रहा और इसके बाद धीरे धीरे समय के साथ परिवर्तित हुआ और पतन हो गया उन सभी शहरों का, ठीक है, उन सभी शहरों का उदय का परिवर्तन हो जाता है, पतन हो जाता है। ये विद्वान नगरीय केंद्रों के आविष्कृत और उसकी प्रकृति के बारे में बदलाव के बदलाव से सहमत थे, ठीक है, मतलब किस तरह से बदलाव होना चाहिए इसको लेकर ये सहमत थे, इन चीज़ों को लेकर, ठीक है। आगे मैं बात करता हूँ दोस्तों, तो प्रारंभिक मध्यकालीन नगरीय 600 से 1300 ईसा तक चलता रहा।
ग्रामीण क्षेत्र, ग्रामीण राज्यों और हिंद महासागर में व्यापारिक, व्यापार के विशेष योगदान के कारण से ये सब आगे बढ़ा। अग्रहार पद्धति के अंतर्गत राजाओं द्वारा भू अनुदान दिया गया, ठीक है। अब भू अनुदान कैसे दिया जाता था, तो राजा ने एक स्कीम बनाई अग्रहार, जिसके अंदर में पहले ही राजा अपनी भूमि जम जम दान में दे सकता था, ठीक है। तो इस तरह से योगदान दिया गया और अपनी जिनकी अपनी सामाजिक आर्थिक संरचना थी, ठीक है, नगरीय विकास सतत विकास पर आयोजित था, ठीक है। इस काल में जड़े सामाजिक क्षेत्रीय संबंधों पर अधिक गहरा था, ठीक है। इस तरीके से ये पूरा आपका फोर्थ क्वेश्चन यहाँ पे बन जाता है। मतलब इस क्वेश्चन के अंदर हमें ये बताना है कि प्रारंभिक ऐतिहासिक केंद्र से भिन्न किस तरह से अलग है प्रारंभिक मध्यकालीन केंद्र, ठीक है। दोनों के बीच में किस तरह से डिफरेंस है इसको बताना है, किसके बेस पे, तो स्थायी स्थानीय विनिमय के बेस पे, ठीक है। स्थानीय विनिमय मतलब क्या कि वहाँ के लोकल, किसी जगह के लोकल व्यक्तियों द्वारा किस तरह से चीज़ों का अदला बदली किया जाता है, किस तरह से स्टैंडर्ड चेंज किया जाता है, उसके को लेकर यहाँ पर बात किया जाता है, ठीक है। समझ में आता है। अगले अगले पेज की ओर मैं बढ़ता हूँ दोस्तों। अगला हमारा जो क्वेश्चन पेपर है, अगर मैं बात करूँ यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन आ जाता है, बीज बीजापुर और गोलकुंडा, ठीक है, गोलकुंडा के किले के विकास की विश्लेषण कीजिए। किस तरह से दोनों, मतलब ये बीजापुर और गोलकुंडा के किले की विशेषता थी। तो बीजापुर सबसे पुराने शहरों में से एक था, ठीक है, बीजापुर को सबसे पुराना शहर में से एक था। आदिल शाह सुल्तानों ने इसको बनाकर प्रतिष्ठित किया, इसको राजधानी के तौर पर लिया गया, ठीक है, बीजापुर को। इस शहर को, ठीक है, विजयपुरा या फिर विजय शहर के नाम से जाना गया। आगे चल के ये कहते हैं कि यह शहर मैदानी क्षेत्र के अंदर में स्थित था और चारों तरफ से दीवारें, ठीक है, दीवारें से घिरा हुआ था। गोलकुंडा की तरह ही यह शहर किले के चारों तरफ से भीतरी दीवारों और अंदर दीवारों से घिरा होता था, दो राउंड के दो दो तरीके से घिरा रहता था। भीतरी जो आदिवासी थे, ठीक है, भीतरी आदिवासी थे, सुल्तानों के मकबरे भी थे, मतलब भीतर में ही जो महल बनाए गए थे जो चारों तरफ से चार दीवारी में था, उसी के अंदर सुल्तानों के लिए भी, सुल्तानों के लिए मकबरे बनाए गए, ठीक है। और भारत में सबसे बड़े जो गुंबद, गोल गुंबद था, ठीक है, वो उसके पहचान के कारण से हम बीजापुर को जानते हैं, ठीक है। इस तरह से चीज़ें यहाँ पे चलती हैं। बीजापुर का गोलकुंडा के बारे में बात करो तो चार दीवारी के भीतर गोलकुंडा शहर था। सुल्तानों ने किले की स्थापना करी थी, ठीक है, किले की स्थापना सुल्तानों द्वारा की गई थी और काकतीय द्वारा बनाए गए मिट्टी के मिट्टी के विस्तार, ठीक है, काकतीय द्वारा क्या गया था, मिट्टी के मिट्टी के विस्तार किए गए और ढक्कन के सबसे बड़े और सबसे मजबूत किले का निर्माण किया गया, ठीक है। प्राकृतिक जो चट्टानें होती थी जो उन्हीं के द्वारा इसका निर्माण किया जाने लगा। संपूर्ण क्षेत्र किलेबंदी में थी, ठीक है। तकनीकी तौर पर किला विशिष्ट था, ठीक है। पानी से दूर, पानी दूर से लाया करते थे, उसके लिए उसका तकनीक, विशेष तकनीक का इस्तेमाल किया जाने लगा। किले की दीवारों के बाहर बार नगर व्यवस्थित था, नगर स्थित था, इस तरह से चीज़ें मानी गई दोस्तों। गोलकुंडा आधुनिक हैदराबाद के नाम से जाना गया और ये पूरा यहाँ पे चलता है। इस क्वेश्चन के अंदर में नॉर्मली हमें ये डिफाइन करना था कि बीजापुर और गोलकुंडा नगर का किस तरह से विकास हुआ। तो आपने देखा ही कि किस तरह से विकास हुआ, जिसके अंदर हम बताते हैं आदिल शाह के द्वारा, जो आदिल शाह वहाँ का राजा बना बीजापुर का, तो उसने क्या किया कि आदिल शाह सुल्तानों ने उसको राजधानी के तौर पर ट्रीट करना शुरू कर दिया, ठीक है। और बीजापुर सबसे पुराना शहर था और इसके कारण से क्या हुआ, बीजापुर के ऊपर में थोड़ा सा परिवर्तन की लहर चलती है, ठीक है, और अलग अलग तरह से मैदानी क्षेत्रों के अंदर में इसका विस्तार बढ़ता हुआ चला जाता है, ठीक है। लोग मतलब इसका विस्तार बढ़ता है धीरे धीरे और गोलकुंडा की तरह ही मतलब जो किला था पूरा चार दीवार इसके भीतर में ही पूरा सीमित था, आकर्षित था, ठीक है, व्यवस्थित था, स्थित था, जो भी आप कह लो, वो यहाँ पे किले के अंदर में ही ये सारी चीज़ें मिल जाती थी, ठीक है। तो ये आपका छठा क्वेश्चन भी हो गया दोस्तों। अगर हम सातवें क्वेश्चन की बात करें तो सातवां क्वेश्चन कहता है सत्रहवीं से अठारहवीं शताब्दी में सूरत नगर का विकास किस प्रकार से हुआ। सूरत आज के समय में सब जानते हैं, तो ताप्ती नदी के तट पर बसा हुआ शहर सूरत शहर कहलाया। दसवीं शताब्दी में चालुक्य साम्राज्य में दिखाई दिया, ठीक है, मतलब चालुक्य साम्राज्य में मिलने की कोशिश की गई यहाँ पे सूरत नगर के थ्रू। यहाँ पे यहाँ विभिन्न प्रकार के कृषि और वाणिज्य फसल उगाए जाते थे सूरत के में, ठीक है। और इन क्षेत्रों का व्यापार वाणिज्य को प्रोत्साहन मिला, जिससे कारण से अगर जब व्यापार बढ़ रहा था सूरत के अंदर में, उससे फ़ायदा क्या हुआ कि वाणिज्य को प्रोत्साहन मिला, जो उनका खुद का बिजनेस था वो भी आगे बढ़ने लगा, ठीक है। नगर की किलेबंदी की गई, जो पूरा सूरत था उसके अंदर में, नगर के अंदर में पूरी तरह चारों तरफ से किलेबंदी की गई दोस्तों, ठीक है। किले के चारों ओर खंदक खुदाए गए, जो गड्ढे होते थे बड़े बड़े गड्ढे खुदाए गए ये, और गड्ढे का रीज़न क्या होता था, सुरक्षा व्यवस्था को लेकर ये गड्ढे खोदे जाते थे। थॉमस हर्बर्ट ने कहा 1627 में कि जो कस्बा होता था कच्ची दीवारों से घिरा हुआ होता था, जो छोटे छोटे कस्बे हुआ करते थे वो कच्ची दीवारों से घिरे होते थे। दीवारों दीवारों को सहानपुर सहारनपना सहार शहरपना के तौर पे, मतलब जैसे जो दीवारें घेरे जाती थी ना, जो किलेबंदी की जाती थी, उन दीवारों को शहरपना या फिर नगर सुखा नगर रक्षा के तौर पे जाना जाता था, ठीक है। जैसे ये जो दीवार है, मान लो ये घर है और इसके चारों तरफ से दीवार है, तो इसको शहरपना या फिर नगर रक्षा के तौर पे जाना गया, ठीक है, समझ में आता है। इस तरह से पूरा ये जो चैप्टर है इस तरह से चलता है दोस्तों। यहाँ पे आप इस चैप्टर को समझ पा रहे होंगे। अगला जो हमारा क्वेश्चन आता है नया राजधानी, ठीक है, नया राजधानी, यहाँ पे अगला क्वेश्चन दोस्तों आ जाता है जो आपका नया राजधानी को लेकर आता है, जिसके अंदर में दोस्तों यहाँ पे सॉरी दोस्तों सॉरी आपका जो ये वीडियो देख रहे थे हम, जिसमें इसकी बैटरी थोड़ी सी कम कम थी और जो मैंने पहले ध्यान नहीं दिया था, ठीक है, तो इसके कारण से थोड़ा सा दिक्कत हुआ। हम वापस से अपने टॉपिक पे आते हैं।
यस, सूरत नगर का मैंने आपको बताया कि सूरत नगर में किस प्रकार से विकास का परीक्षण हुआ, जिसके अंदर हम कहते हैं ताप्ती नगर के शहर, ताप्ती नगर के किनारे बसा हुआ पूरा शहर, ताप्ती के तट पे बसा हुआ शहर था सूरत, ठीक है। 10वीं शताब्दी के अंदर में चालुक्य साम्राज्य के अंदर में दिखाई दिया। सूरत जो था उर्वरक स्थिति में था, बहुत ज़्यादा उपजाऊ क्षेत्र था, ठीक है। यहाँ पर जो व्यापार की, व्यापार वाणिज्य क्षेत्र में बहुत ज़्यादा विकास रहा और आज से कंपेयर करो चाहे पहले कंपेयर करो, शुरू से स्टार्टिंग से ही सूरत को एक व्यापारिक नगरी के तौर पर देखा गया। यहाँ पर विभिन्न प्रकार के कृषि वाणिज्य फसल उगाए जाते थे, ठीक है। और यहाँ की जो मिट्टी की उर्वरकता थी वो बहुत ज़्यादा था, उर्वरक नगर के तौर पर भी इसको जाना गया। साथ साथ में दोस्तों अगर मैं बात करूँ तो इस क्षेत्र में व्यापार को, वाणिज्य को प्रोत्साहन मिला, बहुत ज़्यादा प्रोत्साहन दिया गया। नगर के अंदर में किलेबंदी की गई थी। किलेबंदी के लिए क्या गया था, चारों तरफ से खंदक खुदवाए गए थे। खंदक खुदवाने का रीज़न ये होता था कि नगर सुरक्षा प्रमुख था। यहाँ पे थॉमस हर्बर्ट के द्वारा कहा गया कि कस्बा कच्ची दीवारों से घेरा गया था, जो दीवारों से घेरा घेरा जा रहा था कस्बों को, वो कच्ची दीवारों से घेरा जा रहा था। दीवारों को शहरपना या फिर नगर सुरक्षा के नाम से जाना जाता था, ठीक है। निर्माण करने में पंद्रह वर्ष से ज़्यादा समय लगा पूरे सूरत को घेरने में, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके से सूरत का हमने पूरा जिक्र किया। अगला जो क्वेश्चन आता है आठवां नंबर क्वेश्चन हमारा, आ, नया राजधानी, ठीक है, नया राजधानी नई दिल्ली, जहाँ पे मैं रहता हूँ, नई दिल्ली वास्तुशिल्प में ब्रिटिश शासन के आदेश तथा सच्चा प्रतिनिधित्व करता है, ठीक है। टिप्पणी कीजिए, मतलब जो नई दिल्ली शहर है वो किस प्रकार से वास्तुशिल्प के अंदर में, वास्तुशिल्प के अंदर में आदर्श, सच्चे आदर्श का प्रतिनिधित्व कर रहा है, उसको लीड कर रहा है, वो हमें बताना है। तो सबसे पहले देखो दिल्ली की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले दिल्ली ऐसा कोई नाम और निशान नहीं था आज के समय में जितना हम दिल्ली को जानते हैं उस तरह का कुछ नहीं था। दिल्ली का क्या हुआ, कलकत्ता से जब राजधानी 1906 में दिल्ली में शिफ्ट कर दी गई तो दिल्ली की चमक धमक बढ़ गई, ठीक है, दिल्ली को सजाया जाने लगा। बंग भंग 1906 के अंदर में, 1906 में बंगाल का विभाजन हुआ, जिसको हम बंग भंग के नाम से जानते हैं। बंग भंग के साथ ही में क्या हुआ कि जो भारत की राजधानी कलकत्ता थी उसको दिल्ली शिफ्ट कर दी गई और दिल्ली के नाम से जाना गया, दिल्ली बोला गया। दिल्ली में जब राजा आए तो किंग्सवे कैंप के पास रुके, ठीक है, एक कैंप लगाया गया, मतलब चारों तरफ सड़क के कैंप लगाया गया। तो वहाँ पे लोग जो थे उन्होंने ये देखा एक राजा, ठीक है, राजा जिसने कैंप लगाया सड़क के बीचों बीच में और वो पूरा रास्ता राजा के लिए ब्लॉक किया गया है, तो वो क्या बोला गया, लोगों ने क्या बोला, किंग्सवे मतलब राजा का रास्ता है, ठीक है, किंग्सवे के नाम से जाना गया। और वो पूरा जो आज भी है दिल्ली के अंदर में किंग्सवे कैंप के नाम से ही जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे किंग्सवे कैंप में आ, मतलब राजा के द्वारा समारोह का आयोजित किया गया, ठीक है। समारोह को वैभव, अपना वैभव प्रदर्शित करने के लिए कि हम कितने रईस हैं, कितने अच्छे हैं, दिल्ली कितना अच्छा है, वो प्रदर्शित करने के लिए राजशाही समारोह का आयोजित किया गया, ठीक है। मेन इसका पूरा फोकस था किंग्सवे केंद्रित का, केंद्र मान के चला गया किंग्सवे कैंप को, ठीक है। एक लंबा मार्ग चारों तरफ से फवारों से सजा हुआ, ये माना गया उसको।
ठीक है, रायसीना हिल जो आज के समय में न्यूज़ पे अक्सर आप पढ़ते होंगे, रायसीना पर सरकारी भवनों की भवनों की व्यवस्था की जाने लगी, वहाँ पे सरकारी भवनों का निर्माण कराया जाने लगा। ठीक है, जहाँ पे हम कहते हैं ना मोदी जी का घर है, उनका घर है, इसका घर है, तो सारे जितनी भी सोसाइटी है ना रायसीना हिल, सारे उसके अंदर में आ जाते हैं। ठीक है, दिल्ली की जो संरचना थी इंडिया गेट, वहाँ पे चारों तरफ से चारों तरफ चारों ओर से फैली थी। ठीक है, इंडिया गेट का निर्माण अंग्रेजों के द्वारा करवाया गया था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के अंदर में जो शहीद हुए थे भारतीय, उनकी याद में। ठीक है, तो यहाँ पे जो निर्माण था उत्तरदायित्व था किसने लिया, तो एडविन लुटियन ने और हार्बर्ट केयर ने इसका निर्माण का जिम्मेदारी लिया कि हम यहाँ पे निर्माण करेंगे। ठीक है, तो इस तरह से क्लासिक शैली पर भवनों का निर्माण कराया जाने लगा दिल्ली के अंदर में, और भारतीय तत्व को शामिल करना प्रमुख यहाँ पे कारण रखा जाता था। ठीक है, जिसमें जालियाँ, छतरियाँ, हाथियाँ और मूर्तियाँ, अलग अलग तरह की मूर्तियों को शामिल किया जाता था भारतीय परंपरा को दर्शाने के लिए। दोस्तों यहाँ पे एक और क्वेश्चन हम यहाँ पे लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, उस प्रक्रिया का वर्णन कीजिए जिसके परिणामस्वरूप मुंबई एक द्वीप एकीकृत शहर के रूप में स्थानांतरित हुआ। ठीक है, यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे सबसे पहले तो आ जाता है कि मुंबई को एक सात द्वीपों वाला समूह कहा जाता था कि मुंबई में सात टोटल अलग अलग द्वीप हैं, छोटे छोटे समुद्री द्वीप हैं। ठीक है, जिसका अगर हम नाम की बात करें तो कोलवा, ठीक है, छोटा कोलवा, मांझा गांव, परेल, बर्ली, महिम, ऐसा करके टोटल सात अलग अलग गांव थे। ठीक है, सत्रहवीं शताब्दी के अंदर, सत्रहवीं शताब्दी के मध्य तक पुर्तगालियों द्वारा इस क्षेत्र क्षेत्राधिकार में रहा। पूरा जो सातों जगह था वो पुर्तगालियों के कब्जे में रहा, पुर्तगालियों के कब्जे में रहता रहता है। प्रारंभ में जो स्टार्टिंग में ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा इसे किराए पर लिया गया। ठीक है, कुछ किराए पर ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा लिया गया। उन्नीस सौ अड़सठ में इसको पूर्ण रूप से अधिकार कर लिया गया ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा, और 250 वर्ष में यह एकीकृत शहर स्थापित हुआ। पूरी तरह से एक शहर, बड़ा सा विकसित शहर के रूप में 250 वर्ष लगे मुंबई को स्टेब्लिश करने के अंदर में, जिसमें 1680 में, ठीक है, 1680 के अंदर में मुख्यालय कंपनी कंपनी का मुख्यालय के रूप में मुंबई को चुना गया। मुंबई के अंदर में टोटल सात अलग अलग द्वीप थे, जिसको हम कहते हैं कोलवा, ठीक है, छोटा कोलवा, मांझा गांव, परेल, बर्ली और महिम। ठीक है, इस तरह से सात इलाकों में बटा हुआ था पूरा मुंबई, जिसको एकीकृत किया गया। टोटल ढाई सौ वर्ष से ज़्यादा टाइम लगा। ठीक है, 1780 के दशक में, ठीक है, आ, मार्च में कच्चे कपास, ठीक है, 1780 दशक के मध्य में कपास, कच्चे कपास की विशाल मात्रा बम्बई से चीन निर्यात किया जाने लगा। जब ये सातों जो द्वीप थे उनको एक साथ जोड़ दिया गया तो एक बड़े से द्वीप समूह के तौर पर मुंबई को जाना गया। ठीक है, तो मतलब जहाँ पे समुद्री तट था वहाँ से व्यापारिक लेन देन में बहुत बढ़ोतरी हुई। ठीक है, सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी के अंदर में मुंबई से चीन जाने वाले जहाज़ों की संख्या में बढ़ोतरी हुई, बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हुई। ठीक है, इन्हीं दशकों में सात द्वीपों का बिखरी हुई जो ग्रामीण व्यवस्था थी वो एक शहर में बदल गई। जो ग्रामीण व्यवस्था थी सात द्वीपों के अंदर में, वो शहरी व्यवस्था के अंदर में बदलती चली गई दोस्तों।
ठीक है दोस्तों, अभी जो मैंने करवाया है पूरा वीडियो, इसके अंदर हमने नाइन क्वेश्चन कवर किए हैं। 2018 के जून का जो आपका पेपर है वो मैंने कवर किया है। ठीक है, इसको हम थोड़े पार्ट्स में बांट कर करेंगे जिससे वीडियो थोड़ी छोटी बने और समझ में आए आपको। ठीक है, तो एक पार्ट ये हो चुका है, नेक्स्ट वीडियो हमारा सेकंड पार्ट आएगा। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. अगर कोई डाउट रहता है तो सीधा आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक दिए हुए हैं, सीधा जाइए, लिंक को चुनिए। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जुड़िए। कोई डाउट होता है डायरेक्टली पूछिए जिससे आपका डाउट सोल्व हो और आप अच्छे नंबर ला सके अपने एग्जाम के अंदर में। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.